Hello students, maths class 5th, exercise 5.4, question number 9. A factory produces 16 lakh 56,000 balls in a year. एक फैक्ट्री क्या कर रही है, प्रोड्यूस कर रही है, मतलब बना रही है इतनी बॉल, sixteen thousand fifty, uh, sixteen lakh fifty six thousand balls बना रही है एक साल में। 576 balls are packed in a carton. एक कार्टून के अंदर, कार्टून होता है एक बॉक्स होता है डिब्बे का, जो, अ, गत्ते के डिब्बे का जो बना होता है बॉक्स, उसे बोलते हैं कार्टून। उस कार्टून के अंदर, एक कार्टून के अंदर कितनी बॉल पैक की जाती है, 576 बॉल पैक की जाती है, मतलब डाली जाती है। एक डिब्बे में, एक कार्टून में कितनी बॉल डालते हैं, 576 ball. How many cartoons are required to pack the balls produce in the that year? How many means कितने कार्टून्स आर रिक्वायर्ड, कितने कार्टून्स की रिक्वायरमेंट है, कितने कार्टून्स की नीड है टू पैक, पैक करने के लिए the balls produce in the year, यानी कि जो इस साल में बॉल्स प्रोड्यूस की गई हैं, कितनी बॉल प्रोड्यूस की हैं इस साल में, इतनी बॉल प्रोड्यूस की गई हैं, इन बॉल्स को, अ, पैक करने के लिए कितने कार्टून्स की रिक्वायरमेंट होगी, कितने कार्टून्स की नीड होगी। तो हमने फाइंड आउट क्या करना है, कार्टून्स, कार्टून्स हमने निकालने हैं। जो चीज हमने निकालनी होती है तो हम जब भी स्टेटमेंट बनाते हैं तो उसको किस साइड रखते हैं, राइट साइड। और जो हमें गिवन होती है, गिवन है हमें बॉल्स, बॉल्स गिवन है तो बॉल्स को हम रख-, लिखते हैं लेफ्ट साइड, और जो चीज हमने निकालनी है उसको हम लिखते हैं राइट साइड। तो हम यहाँ पे लिखेंगे नंबर ऑफ कार्टून्स, कार्टून्स निकालने हैं तो हम लिखेंगे number of cartoons, number of cartoons required, required for 576 ball को हम कितने कार्टून में रखते हैं, 1 कार्टून में। तो हम ये स्टेटमेंट लिख रहे हैं, number of carton required for 576 balls. 576 balls के लिए कितने कार्टून की रिक्वायरमेंट है, 1 कार्टून। 1 कार्टून की रिक्वायरमेंट है। 576 बॉल कितने कार्टून में रखी जाती है, 1 कार्टून में। तो हम यहाँ पे 576 बॉल की वैल्यू हमें गिवन है और हमने इतनी बॉल्स की वैल्यू निकालनी है, यानी कि sixteen lakh fifty six thousand balls की हमने बताने की कितने कार्टून्स में आएँगी। तो हम उससे पहले यूनिटरी मेथड लगाएँगे। यूनिटरी मेथड मीन्स हम पहले 1 की वैल्यू निकालेंगे कि 1 बॉल कितने कार्टून में रखी जाएगी। तो हम यहाँ पे लिखते हैं नंबर ऑफ, अगर 1 की वैल्यू हमें कहीं नहीं गिवन होती तो वहां पे हम 1 की वैल्यू निकालते हैं और उसे ही हम कहते हैं कि हमने यूनिटरी मेथड अप्लाई किया है। Number of carton required for 1 ball, अगर व-, 1 बॉल रखनी है तो उसके लिए कितने कार्टून्स की रिक्वायरमेंट होगी, 576 बॉल कितने आते हैं 1 कार्टून में, तो 1 बॉल कितने कार्टून में आएगी, कम कार्टून में आएगी। 1 बॉल, अ, कम है तो कम के, कम के लिए क्या करते हैं, डिवाइड। डिवाइड किसके साथ करेंगे, 1 को डिवाइड करेंगे 576 के साथ, यानी कि 1 डिवाइड बाई 566 कार्टून की नीड है 1 बॉल को रखने के लिए। अब जितने बॉल्स हैं यहाँ पे उसके लिए हम बताएँगे, उसके लिए हम स्टेटमेंट लिखेंगे number of cartoons required for sixteen lakh fifty six thousand balls. इतनी बॉल्स रखने के लिए कितने कार्टून्स की रिक्वायरमेंट होगी? तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, वन की वैल्यू हमें गिवन है कि वन बॉल कितने कार्टून्स में रखी जाती है, one divided five hundred seventy six. One की वैल्यू पता होती है तो हम कितनी की, अ, किसी, अ, भी कोई भी नंबर, अ, कितनी भी वैल्यू हम निकाल सकते हैं। तो वन बॉल की वैल्यू हमें गिवन है कि one ball one by one by five hundred seventy six cartoon में रखी जाती है, तो इतनी बॉल्स किसमें रखी जाएँगी, तो वन से ज्यादा में रखी जाएँगी, वन वाली से ज्यादा में रखी जाएँगी इतनी बॉल। तो, तो इस ज्यादा के लिए हम यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई किसके साथ करेंगे, one by five hundred seventy six multiply sixteen thousand, uh, sorry, sixteen lakh fifty six thousand multiply करेंगे तो ये क्या हो गया, इसको हम कैसे लिखेंगे, मल्टीप्लाई कर देते हैं ऊपर वाले का, sixteen lakh fifty six thousand divide by five hundred seventy six. इसका, इसको हम, हमने सोल्व किया तो ऊपर हमने मल्टीप्लीकेशन कर दी, नीचे इसके डिवाइड होता है, ऊपर ऊपर वाले की मल्टीप्लीकेशन होती है, नीचे नीचे वाले की। तो इसका क्या आ गया कि sixteen lakh fifty six thousand को हमने फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स से डिवाइड करना है। डिवाइड करने के बाद जो आंसर आएगा तो उतने ही कार्टून्स की रिक्वायरमेंट है इतनी बॉल्स को रखने के लिए। तो इसको हम डिवाइड करते हैं, यहाँ पे इधर इस साइड हम सोल्व करके दिखाते हैं आपको। स्टेटमेंट हमें गिवन है sixteen lakh fifty six thousand, divide करना है फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स के साथ। तो हम देखते हैं कि कितने पे जाएगा, यहाँ से कितने डिजिट लेते हैं हम, फर्स्ट ऑफ ऑल थ्री तो कम रहेंगे, चार, चार डिजिट लेते हैं, यानी कि one thousand six hundred fifty six. हम यहाँ पे टू पे चेक करते हैं, टेबल बनाते हैं। अ, five hundred seventy six multiply two करेंगे, अ, टू सिक्स जा, टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन, टू सेवन जा फोर्टीन, फोर्टीन और वन फिफ्टीन, वन फाइव टू जा टेन और one eleven, one thousand one hundred fifty two, one thousand one hundred fifty two. अगर हम थ्री पे चेक करते हैं, थ्री पे कितना आएगा, सिक्स थ्री जा एटीन, वन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और two twenty two, five three जा फिफ्टीन, फिफ्टीन और टू सेवनटीन। ज्यादा आ रहा है तो यानी कि कितने पे जाएगा, टू पे, टू पे गया है eleven fifty two, one thousand one hundred fifty two. Six minus two करेंगे four, six minus two four, five minus five zero, six minus one five, five hundred four बचा है यहाँ पे। ऊपर से हम जीरो उतारेंगे नीचे, फाइव थाउजेंड फोर्टी बन गया। अब चेक करते हैं कितने पे जाएगा, फाइव की मल्टीप्लाई फाइव टू जा टेन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव आएगा। अगर फाइव पे करेंगे तो ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी सिक्स के लगभग आएगा कुछ। हाँ जी, सिक्स फाइव सिक्स जा थर्टी, सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव एट जा फोर्टी, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव। तो हम किस पे चेक करेंगे, फाइव एट पे चेक करेंगे।
Five hundred seventy six multiply eight, four four, eight seven जा fifty six fifty six plus four sixty, eight five जा forty forty plus six forty six. Four thousand six hundred eight, अगर इसमें एक और आगे जाते हैं, हम नाइन पे जाते हैं तो इसमें वो ऐड करते हैं फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स तो इससे बड़ा नंबर आएगा तो ये कितने पे जाएगा? एट पे ही जाएगा। Four thousand six hundred eight. Zero में से एट माइनस नहीं हो सकते, टेन में से एट माइनस करेंगे टू, यहाँ पे थ्री बच गया, थ्री में से ज़ीरो माइनस किया थ्री, ज़ीरो में से सिक्स माइनस नहीं कर सकते, यहाँ से बोरो लेंगे टेन टेन में से सिक्स माइनस किया फोर, और यहाँ पे बोरो ले लिया था तो यहाँ पे फोर बन गया था, फोर माइनस फोर ज़ीरो, यानी कि फोर हंड्रेड थर्टी टू बच गया। ऊपर से हम फिर ज़ीरो लेके आ रहे हैं, यहाँ पे ज़ीरो लेके आए तो अब चेक करेंगे कितने पे जाएगा, एट पे तो ये ज्यादा आ रहा है, four thousand six hundred eight आ रहा है, इससे थोड़ा सा ही कम है, तो इसका मतलब हम ये कितने पे जाएगा, सेवन पे। सेवन पे चेक करते हैं क्या आता है, सेवन सिक्स जा forty two, four, seven seven जा forty nine, forty nine plus four fifty three, five, seven five जा थर्टी फाइव, सेवन फाइव जा thirty five plus five forty, हाँ जी फोर थाउजेंड थर्टी टू ये आ रहा है, तो माइनस करेंगे अब हम इसे, टेन में से टू गया एट, वन बच गया, वन में से थ्री माइनस नहीं होते, यहाँ से बोरो लेंगे तो इलेवन में से थ्री माइनस करते हैं तो बचेगा एट, यहाँ पे two, two minus zero, two, four minus four zero, two hundred eighty eight बच गया। ऊपर से हम अगेन ये वाली जीरो लेके आते हैं, ये वाली जीरो हमने यहाँ ले ली थी, अब लास्ट वाली जीरो हम यहाँ पे लेके आए हैं, तो अब यहाँ पे सेवन पे गया था तो आप यहाँ पे सेवन जरूर लिखो, सेवन लिखना ना भूलो क्योंकि हमने सेवन पे चलाया था, यहाँ पे four hundred thirty two seven आ गया था। अब टू हंड्रेड एट्टी कितने पे जाएगा हम चेक करेंगे, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव पे चेक करते हैं, five five hundred seventy six, five पे चेक करते हैं, फाइव सिक्स जा थर्टी थ्री, फाइव सेवन जा thirty five, thirty five plus three thirty eight, three five five जा twenty five, twenty five plus three twenty eight, ये पूरा पूरा डिवाइड हो गया, two thousand eight hundred eighty आया है कितने पे, फाइव पे, फाइव पे आया है two thousand eight hundred eighty, remainder बच गया यहाँ पे जीरो माइनस किया तो two hundred two thousand eight hundred eighty में से two thousand eight hundred eighty को माइनस करेंगे तो रिमाइंडर बचेगा जीरो। तो कितनी कितने कार्टून्स की रिक्वायरमेंट है, इतनी बॉल्स को रखने के लिए कितने कार्टून्स की रिक्वायरमेंट है, two thousand eight hundred seventy five cartoons. ये आंसर आया आपका, यानी कि कितने कार्टून्स की रिक्वायरमेंट है टोटल बॉल्स रखने के लिए, two thousand eight hundred seventy five cartons. Now question number 10, a grain merchant paid rupees four lakh seventy nine thousand four hundred for buying a certain quantity of rice. एक ग्रेन मर्चेंट है, मतलब एक व्यापारी है जो अनाज को खरीदते हैं, वो पे कर रहे हैं, कितने रुपए पे कर रहे हैं, four lakh seventy nine thousand four hundred rupees कर रहे हैं पे किसमें, buying a certain quantity of rice. Rice की एक निश्चित क्वांटिटी खरीदने के लिए वो इतने रुपीस पे कर रहे हैं। If the rice was purchase at the rate of rupees one thousand two hundred seventy five per quintal, rice खरीदा गया है, राइस परचेज किया गया किस रेट से, पर क्विंटल, मतलब एक क्विंटल राइस कितने रुपए में खरीदे गए हैं, one thousand two hundred seventy five rupees में वन क्विंटल राइस खरीदे गए हैं। तो how many rice did he buy, तो ये बताओ उसने इतने पैसे से, जब उसके पास टोटल इतनी मनी है, इतनी मनी से वो राइस खरीद रहा है, तो इतने से कि वो कितने क्विंटल राइस खरीदेगा। तो हमने निका-, फाइंड आउट करना है क्वांटिटी ऑफ राइस, राइस की क्वांटिटी निकालनी है। इसने पूछा how much rice, it means rice की क्वांटिटी बतानी है। मनी हमें गिवन है तो हम मनी को इस साइड रखेंगे, राइस हम राइट साइड लिखेंगे। तो हम यहाँ लिखेंगे quantity of rice, quantity of rice purchased in one thousand in rupees one thousand two hundred seventy five. इतने रुपीस में जो क्वांटिटी राइस की परचेज की गई है वो कितनी है, पर क्विंटल मीन्स वन क्विंटल, एक क्विंटल राइस परचेज किए गए हैं इतने रुपीस में। तो इतने रुपीस गिवन है। यहाँ पे भी हम यूनिटरी मेथड अप्लाई करेंगे। यहाँ पे हमें वन की वैल्यू पता होनी चाहिए कि वन रुपीस में कितने, अ, राइस परचेज किए गए हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे quantity of rice purchased in rupees one. Rupees one में कितनी क्वांटिटी परचेज की गई है, one thousand two hundred seventy five में तो वन क्विंटल परचेज किए गए हैं, तो लेकिन वन रुपीस में तो कम चावल आएँगे, कम राइस खरीदे जाएँगे, तो वो कम के लिए हम करेंगे डिवाइड। जो ये हम, अ, यूनिटरी मेथड अप्लाई कर रहे हैं, वन की वैल्यू निकाल रहे हैं, तो ये, ये स्टूडेंट्स आपको सॉल्यूशन इजी बनाने के लिए हम निकाल रहे हैं ताकि आपको पता चले कि आपको डिवाइड करना है या फिर आपको मल्टीप्लीकेशन करके आपका आंसर आएगा या फिर डिवाइड करने के बाद। कम के लिए क्या करते हैं, हम डिवाइड करते हैं और ज्यादा की वैल्यू जब निकालते हैं तो हम मल्टीप्लाई करते हैं। तो वन कम था, one thousand two hundred seventy five से वन कम था, तो हमने क्या किया, डिवाइड किया। डिवाइड ऊपर वाली वैल्यू को इसके साथ हमने डिवाइड कर दिया। अब हमने इतने रुपीस से बताना है कि कितनी क्वांटिटी राइस की हम परचेज करेंगे। Quantity of rice purchased in four lakh seventy nine thousand four hundred rupees. इतने रुपीस में कितनी क्वांटिटी परचेज करेंगे, यानी कि वन से ज्यादा के लिए वैल्यू निकालनी है, वन से ज्यादा के लिए वैल्यू यानी कि वन की वैल्यू, जो वन की वैल्यू हमें गिवन है उसके साथ इसको क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। ज्यादा के लिए क्या करते हैं, मल्टीप्लाई, ज्यादा के लिए मल्टीप्लाई करते हैं। तो इसे सोल्व करेंगे तो four lakh seventy nine thousand four hundred divide by this, इसको इसके साथ डिवाइड करेंगे तो जो आंसर आएगा यानी कि उतने ही क्विंटल राइस हम क्या करेंगे, परचेज करेंगे ये four lakh seventy nine thousand four hundred rupees से। इसको डिवाइड करोगे, डिवाइड करने के बाद जो भी आपका यहाँ पे क्वोशेंट आएगा वही आपका आंसर होगा, यानी कि डिवाइड करने के बाद जो आंसर आएगा उतने ही क्विंटल राइस आप क्या खरीदोगे, इतनी मनी से आप उतने ही क्विंटल राइस परचेज करोगे। इसे डिवाइड करोगे और आगे आप सॉल्व करोगे। Thank you.